हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों अब हम एनालिसिस करने वाले हैं निफ्टी 50 का, लेकिन कुछ चीजें यहाँ पे समझने की कोशिश करते हैं। पहले हम लॉजिक का डिस्कशन करेंगे, उसके बाद मंडे को क्या सिचुएशन हो सकते हैं उनका डिस्कशन करेंगे। इधर लगा हुआ है निफ्टी 50 का चार्ट और इधर लगा हुआ है बैंक निफ्टी का चार्ट। दरअसल मैं आपको कुछ चीजें यहाँ पे समझाने की कोशिश करूंगा, उन चीजों को समझने की कोशिश कीजिएगा। देखो, गैप डाउन ओपनिंग निफ्टी 50 में भी देखने को मिली, वही सेम सिचुएशन हमें बैंक निफ्टी में भी देखने को मिली, लेकिन दोनों में एक बहुत बड़ा डिफरेंस है। वो डिफरेंस क्या है, ध्यान से देखो। ये कौन सा लेवल है? अगर आप 17 पे फोकस करेंगे तो ये हमारे लिए प्रीवियस डे लो है, ठीक है। अगर 18 की बात करें तो 17 का ये प्रीवियस डे लो है। यहीं पे आप अगर 17 और 18 पे फोकस करेंगे, प्रीवियस डे लो यहां पे है। क्या डिफरेंस नजर आ रहा है आपको दोनों में? निफ्टी 50 अपने प्रीवियस डे लो पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा है, लेकिन बैंक निफ्टी ने अपने प्रीवियस डे लो का ब्रेकआउट दिया है। तो यहां पे सेटअप भी बना है प्रीवियस डे लो के ब्रेकआउट वाला सेटअप। लेकिन मैंने आपको क्या कहा था, काम नहीं करना था इस पे। क्यों नहीं करना था उसका मैंने आपको रीजन भी एक्सप्लेन किया। गैप डाउन ओपनिंग आपको देखने को मिल रही है, फिर बुलिश कैंडल देखने को मिलती है। इस तरह के सेटअप पे कब काम किया जाता है वो भी मैंने आपको कोर्स में समझाया हुआ है, अलग स्ट्रेटजी है। मैं आपको एक हल्का सा आइडिया दे देता हूं। अगर ट्रेंड हो अपवर्ड, ठीक है, और आपको मिलती है गैप डाउन ओपनिंग, तो मार्केट उस ट्रेंड में वापस जाने की कोशिश करता है, और अगर बुलिश कैंडल बन जाए, इस तरह का सिनेरियो बने, तो आपके लिए अपॉर्चुनिटी रहती है। कहां पे एंट्री बनती है या कहां पे स्टॉप लॉस लगता है, क्या टारगेट होना चाहिए, किस सिचुएशन में अवॉइड करना चाहिए या किस सिचुएशन में नहीं अवॉइड करना चाहिए, कहां पे अपॉर्चुनिटी बन सकती है, ये सारी चीजें मैंने वहां पे डिटेल में एक्सप्लेन की हुई है। तो यहां पे ऐसा कोई सिनेरियो नहीं था। हालांकि आपको यहाँ पे प्रीवियस डे लो का ब्रेकआउट देखने को मिला है बैंक निफ्टी पे, लेकिन ट्रेंड ओवरऑल नेगेटिव बना हुआ है, तो इसलिए यहाँ पे ये सेटअप काम नहीं करे। सेटअप तब काम करता है या तो अगर मार्केट में नेगेटिव ट्रेंड होता, आपको गैप अप ओपनिंग देखने को मिल जाती, मार्केट उसी ट्रेंड में वापस आने की कोशिश करता, ठीक है। तो इसलिए चीजों में कंफ्यूज नहीं होना है। और यहां पे आपको दोनों में काफी बड़ा डिफरेंस भी पता लगा होगा। मैं फिर से आपको समझाने की कोशिश करता हूं। निफ्टी 50 अपने प्रीवियस डे लो पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा है, लेकिन बैंक निफ्टी ने अपने प्रीवियस डे लो का ब्रेकआउट दिया है। और इसने रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कहां पे एक्ट किया है, यहां पे इस वाले जोन पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया है। एक तो 44,000 का राउंड लेवल है और कहीं ना कहीं आप देखेंगे इस जोन पे मार्केट ने एक मजबूत रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया हुआ है।
इसका भी सिनेरियो हम डिस्कशन करेंगे। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं बैंक निफ्टी की। दरअसल यहाँ पे मैं शुरुआत में दोनों का कंपैरिजन इसलिए किया क्योंकि दोनों में मैं आपको डिफरेंस बताने की कोशिश कर रहा था, क्योंकि ट्रैप हो जाते हैं ज्यादातर लोग, क्योंकि यहाँ पे एक थॉट बना लेते हैं कि बैंक निफ्टी ने अपने प्रीवियस डे लो का ब्रेकआउट दे दिया तो निफ्टी फिफ्टी भी ब्रेकआउट दे देगा। पहला डिफरेंस मैं आपको ये समझाना चाह रहा था, ऐसा कंफर्म बिल्कुल भी नहीं होता। या फिर यहाँ पे आप देखेंगे बड़े-बड़े मोमेंटम आपको देखने को मिले हैं पहली तीन कैंडल में, यहाँ पे इतने बड़े मोमेंटम आपको देखने को नहीं मिले। हालाँकि आपको यहाँ पे भी ग्रीन कैंडल दिखाई दे रही है, लेकिन इतने बड़े मोमेंटम नहीं देखने को मिले, क्योंकि जो लोग बैंक निफ्टी में ट्रेड कर रहे होंगे वो सोचेंगे कि भाई निफ्टी फिफ्टी भी वहीं जाएगा, निफ्टी फिफ्टी में भी पोजीशन बना लेते हैं। तो आपको दोनों चार्ट अलग-अलग समझने पड़ेंगे। हालाँकि आप कंपैरिजन कर सकते हैं, दोनों चार्ट पे नजर रख सकते हैं, क्योंकि कई बार क्या सिचुएशन होती है, यहाँ पे अगर रेजिस्टेंस होता है तो वो इसे भी रोक के रखता है, या कई बार अगर यहाँ पे ब्रेकआउट मिल रहा है तो ये इसे भी खींच लेता है। दोनों कहीं ना कहीं एक दूसरे पे डिपेंड भी करते हैं, लेकिन पूरी तरीके से डिपेंड नहीं करते हैं। ये मैंने आपको कई बार समझाया और रिजल्ट आप यहाँ पे देख भी सकते हैं। तो इसलिए अगर कुछ उसमें हो रहा है तो उस बेस पे इसमें ट्रेड नहीं करनी है, या कुछ इसमें हो रहा है तो इस बेस में उस पे ट्रेड नहीं करनी है, लेकिन कंपैरिजन दोनों को करना है, दोनों पे नजर रखनी है कि कौन सा कहाँ पे रुक रहा है या कहाँ पे रेजिस्टेंस नजर आ रहा है। वो आपकी प्रॉफिट बुकिंग में मदद करेंगे। दूसरी बात, आपके लिए नई एंट्री क्रिएट करने में मदद करेंगे। आइए अब निफ्टी फिफ्टी का कुछ लॉजिक यहाँ पे समझने की कोशिश करते हैं। देखो दोस्त, बड़ी ग्रीन कैंडल, बड़ी रेड कैंडल, बड़ी गैप अप ओपनिंग, बड़ी गैप डाउन ओपनिंग, ये एक तरह की चलती ट्रेन होती है, मैंने आपको बताया हुआ है। अगर चलती ट्रेन में घुसने की कोशिश करोगे तो दुर्घटना के होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। बेहतर क्या होता है, देखो एक ट्रेडर वो होता है जो अपने आप पे कंट्रोल रखना जानता है, क्योंकि फोमो में ट्रेड नहीं करता कि भाई ग्रीन कैंडल दिख रही है बाई कर लेते हैं, चलो इस पे बाई नहीं कर पाए, मार्केट रुक रहा है, अगली ग्रीन कैंडल दिख रही है बाई कर लेते हैं, या उससे अगली ग्रीन कैंडल पे बाई कर लेते हैं। क्यों भाई, क्या यहाँ पे कोई सेटअप बन रहा है? जवाब क्या आना चाहिए? नहीं, कोई सेटअप नहीं बन रहा, कोई लॉजिक नहीं बन रहा, तो आप घुसने की, मार्केट में घुसने की क्यों कोशिश कर रहे हैं? अगर किसी ने इस चीज पे घुसने की कोशिश की होगी सिर्फ ये सोच के कि ग्रीन कैंडल बन रही है, तो आप देख सकते हैं अगले ही पल में उसके साथ क्या हुआ होगा। भाई जो ये भी नेगेटिव कैंडल आई होगी, ये जो प्रीमियम बढ़ा होगा ये उसे खा गई होगी और अगली ने तो सब कुछ ही गायब कर दिया होगा। तो आपको ये चीज समझनी पड़ेगी, इन चीजों पे आपको ध्यान रखना पड़ेगा। एज ए ऑप्शन बायर आपको ये चीज समझनी पड़ेगी कि आपका सेटअप कहां पे बन रहा है, आपके लिए चीजें कहां पे बन रही है। अब मान के चलो, अब मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं कि किस तरीके से मार्केट काम करता है। ग्रीन कैंडल देखिए, आपका बाई करने का मन कर रहा है, लेकिन क्या कोई सेटअप नजर आ रहा है? नहीं, आपने कंट्रोल किया, बाई नहीं किया। अगली ग्रीन कैंडल देखी, एक कोई सेटअप बन रहा है कि नहीं? नहीं बन रहा। यहां पे मार्केट ने ग्रीन कैंडल दिखाई, कोई सेटअप बन रहा है कि नहीं? लेकिन मार्केट सेटअप के नजदीक है।
क्योंकि हमें क्या दिखाई दे रहा है कि ये क्या है, प्रीवियस डे लो। भैया या तो मार्केट यहीं पे ही कुछ टाइम स्पेंड करके ब्रेकआउट दे दे तो हमें प्रीवियस डे लो का ब्रेकआउट मिल जाएगा, सेटअप बन जाएगा। अगर सीधे ही ब्रेकआउट दे रहा है तो वापस आ जाए, एक बार रिटेस्ट कर दे, फिर प्राइस एक्शन बना दे, सेटअप बन जाएगा। या फिर मार्केट वापस आ जाए, रिटेस्ट करके फिर ब्रेकआउट देके चले जाए, सेटअप बन जाएगा। भाई लॉजिक तो है इसके पीछे, कुछ भी लॉजिक हो, लेकिन यहां पे कोई भी लॉजिक नहीं है। दोस्तों अगर कंटेंट पसंद आ रहा है, लॉजिक पसंद आ रहे हैं, तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट इत-, इतनी चीजें प्रोवाइड करा रहा हूं, तो 5000 लाइक टारगेट है, जल्दी से जल्दी लाइक बटन प्रेस करना शुरू कर दीजिए अगर आपको कंटेंट पसंद आ रहा है। फिर से वापस वहीं पे आते हैं वीडियो पे। तो यहां पे हमने ये सीखा, या फिर हम क्या देख रहे हैं, मार्केट ने एक रेंज बना दी ये वाली, ये हमारे लिए क्या है, प्रीवियस डे लो। हम ध्यान दे रहे हैं कि ट्रेडिंग डे हाई भी इसी जोन में बना हुआ है। फिर मार्केट ने ये वाला जोन बना दिया यहां पे, ये क्या है आपका ट्रेडिंग डे लो। मार्केट ने इसका ब्रेकडाउन दिया है आपको। भाई एक मोमेंटम आया, हमें ये भी दिखाई दे रहा है कि मार्केट ने रिजेक्शन लिया प्रीवियस डे लो से और फिर जाके ट्रेडिंग डे लो का ब्रेकडाउन दे दिया। ये आपके लिए अपॉर्चुनिटी थी, ये आपके लिए एक मोमेंटम था। हालांकि इतने बड़े पॉइंट्स आपको यहाँ पे नहीं मिले होंगे, लेकिन फिर भी आपको यहाँ पे एक सेटअप बन रहा है, एक लॉजिक है आपकी ट्रेड के पीछे। फिर मार्केट ने क्या किया, फिर मार्केट ने नया ट्रेडिंग डे लो बना दिया। अब मार्केट आपको इस रेंज में घूमता हुआ दिखाई दे रहा है, एक अपॉर्चुनिटी आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है। या तो मार्केट इससे ऊपर निकले तब हम कुछ सोचेंगे, या फिर मार्केट इससे नीचे निकले तब हम कुछ सोचेंगे। तो इस बीच हम क्या करेंगे, इस बीच हम अपने आप पे कंट्रोल रखेंगे या छोटी मोटी स्कैल्पिंग कर लेंगे। देखो एक ट्रेडर, मैं फिर से रिपीट करता हूं, एक ट्रेडर वो होता है जो अपने आप पे कंट्रोल करना जानता है। क्योंकि अगर आप फोमो में ट्रेड करेंगे या आप देख रहे हैं कि भाई इतना टाइम बीत गया मैं ट्रेड नहीं कर पाया, अगर आपने इस अपॉर्चुनिटी को भी नहीं पकड़ा, आपने देखा इतना टाइम बीत गया मैं कुछ ट्रेड ही नहीं कर पा रहा, आप ग्रीन कैंडल देख के बाई कर रहे हो या रेड कैंडल देख के सेलिंग कर रहे हो, इस तरह का आप सिनेरियो क्रिएट कर रहे हो, तो आप गलत कर रहे हो। इस चीज को समझो। एक अपॉर्चुनिटी आपके लिए यहाँ पे बनी जब आपने ये देखा मार्केट ने इस जोन पे सपोर्ट बना दिया, ये आपको दिखाई दे रहा है मार्केट वापस आया। कुछ लोग इसे डब्लू पैटर्न भी कह रहे हैं, ठीक है, जो भी है आप समझो। यहाँ पे आपको एक ट्रेंड लाइन दिखाई दे रही है, एक ब्रेकआउट दिखाई दे रहा है, मार्केट इसके ऊपर भी गया। ट्रेंड लाइन का हमारा रूल क्या है कि अगर ब्रेकआउट मिल रहा है तो हम पिछले रेजिस्टेंस को देखेंगे, इसका ब्रेकआउट मिलना चाहिए। अगर मार्केट सपोर्ट ले रहा है तो हम ये देखेंगे अगर ब्रेकडाउन दे रहा है पिछले सपोर्ट को इसका ब्रेकडाउन मिलना चाहिए। यहाँ पे ब्रेकआउट मिलना चाहिए रेजिस्टेंस का, यहाँ पे सपोर्ट का ब्रेकडाउन मिलना चाहिए, ये है। और यहाँ पे आप देखेंगे आपका ये भी सेटअप बन रहा है, तो यहाँ पे आपके लिए अपॉर्चुनिटी बनती है ट्रेडिंग डे हाई तक। फिर मार्केट ने इसका भी ब्रेकआउट दिया, रिटेस्ट किया, मोमेंटम दिखाया। यहाँ पे आपको दो दो ब्रेकआउट मिले, दो दो सेटअप ने आपके लिए काम किया है। एक ट्रेडिंग डे हाई का भी ब्रेकआउट मिला है, साथ के साथ प्रीवियस डे लो का भी आपको ब्रेकआउट मिला है। अगर आप नहीं जानते इन सेटअप्स के बारे में तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको हमारी एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे जाके आप इन चीज़ों को समझ सकते हैं। लेकिन फिलहाल ऑफर ख़त्म कर दिया गया है, जैसे कि मैंने आपको कहा था कि रात के 12 बजे के बाद ऑफर ख़त्म कर दिया जाएगा, फिलहाल कोई ऑफर नहीं है। तो यहाँ पे आपको चीज़ें समझ में आई, चीज़ें क्लियर हो गई, कोई भी कंफ्यूजन नहीं है ना, क्लियरिटी है एकदम। आइए अब हम थोड़ी सी नज़र डालते हैं कि मंडे को हम किस तरीके से चीज़ों को समझ सकते हैं, किस तरीके से डिस्कशन कर सकते हैं, उन चीज़ों पे एक नज़र डालते हैं। अब जल्दी से हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मार्क कर लेते हैं। नीचे की तरफ आप देखेंगे ये वाला है हमारे लिए प्रीवियस डे लो, 14 का डे लो भी इसी जोन में आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। ये हो गया प्रीवियस डे लो, ये हो गया प्रीवियस डे क्लोजिंग, ये हो गया आपके लिए प्रीवियस डे हाई। इतनी चीजें हमने मार्क कर ली। अब जो हमें सिचुएशन नजर आ रही है मार्केट में, अगर आप देखेंगे प्रीवियस डे क्लोजिंग और प्रीवियस डे लो थोड़े से नजदीक है as compare to previous day high. अब यहाँ पे हम सेटअप बनाने की कोशिश करते हैं। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होके आपको पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है, दोस्तों ये आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है, ये जस्ट एजुकेशनल पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी एडवाइजर की सलाह लेनी है और आप प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। आइए अब हम यहाँ पे देखते हैं, अगर मार्केट फ्लैट ओपन होकर आपको पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है, इस सिचुएशन पे अगर प्रीवियस डे क्लोजिंग से ऊपर चलता है और इस लेवल का मार्केट ब्रेकआउट दे दे, यानी कि 19,320 के ऊपर आपको क्लोजिंग दे दे, यहाँ तक आप स्कैल्पिंग कर सकते हैं। लेकिन अगर इसके ऊपर चलने लगता है तो अगला रेजिस्टेंस आपके लिए हो जाएगा प्रीवियस डे हाई। इसका ब्रेकआउट मिलता है तो 19,400 आपके लिए अगला रेजिस्टेंस होने वाला है। वहीं पे अगर मार्केट फ्लैट ओपन होकर आपको नेगेटिव मोमेंटम दिखाता है तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि अगर प्रीवियस डे लो से नीचे चलता है तो प्रीवियस डे क्लोजिंग और प्रीवियस डे लो तक आप स्कैल्पिंग कर सकते हैं, लेकिन लॉन्ग पोजीशन आपको प्रीवियस डे लो के ब्रेकडाउन के बाद ही मिलेगी, क्योंकि प्रीवियस डे लो के ब्रेकडाउन के बाद आपके लिए सेटअप भी बन जाएगा प्रीवियस डे लो के ब्रेकडाउन वाला, इस पे भी आप काम कर सकते हैं। यहाँ तक चीजें समझ में आई, क्लियर हो गई सारी चीजें। वहीं पे अगर आपको गैप अप ओपनिंग देखने को मिलती है, इस सिनेरियो पे आप क्या कर सकते हैं, इस सिनेरियो पे आपका पूरा फोकस इसी लेवल पे रहने वाला है 19,320 पे। अगर इसी के आसपास आपको गैप अप ओपनिंग देखने को मिल रही है, अगर मार्केट इसका ब्रेकआउट देके चलता है, प्राइस ऊपर सस्टेन कर जाता है, तो ऊपर की तरफ आपको पता है आपके कौन से रेजिस्टेंस है। लेकिन अगर मार्केट यहाँ से रिवर्स होता है तो प्रीवियस डे क्लोजिंग आपका पहला सपोर्ट बनेगा, इसका ब्रेकडाउन मिलता है तो प्रीवियस डे लो आपका दूसरा सपोर्ट बनेगा, इसका भी ब्रेकडाउन मिलता है तो 19,200 आपके लिए अगला सपोर्ट बनेगा। 19,200 को देख के कुछ याद आ रहा है कि नहीं? मैं यहाँ पे जल्दी से लिखता हूँ 19,600 और 19,200, ये दोनों लेवल आपके याद आए होंगे। अगर आप पहले से वीडियो देख रहे हैं तो इनका हमने डिटेल में डिस्कशन किया है। 19,200 ये 19,600 ये रहा, यहाँ पे भी हमने देखा है मार्केट कितनी ज़्यादा इसकी रेस्पेक्ट कर रहा है। 19,200 ये रहा, पीछे भी हमने देखा है कि मार्केट इसकी कितनी ज़्यादा रेस्पेक्ट कर रहा है। मैंने आपको कई बार वन डे के टाइम फ्रेम पे भी ये चीज़ें दिखाई हुई हैं।
वहीं पे अगला डिस्कशन करते हैं। अगर आपको गैप डाउन ओपनिंग मिलती है, इस सिनेरियो पे हम पूरा फोकस रखेंगे प्रीवियस डे लो पे। अगर मार्केट प्रीवियस डे लो के आसपास आपको गैप डाउन ओपनिंग देता है, ब्रेकडाउन देके नीचे चलता है, तो आपके लिए सपोर्ट बनेगा 19,200। फिर यहाँ पे हम अपनी प्रॉफिट बुकिंग करेंगे और प्राइस एक्शन देखेंगे क्या प्राइस एक्शन बन रहा है, उसी के अकॉर्डिंग आपको आगे काम करना है। लेकिन अगर मार्केट यहाँ पे सपोर्ट लेके बाउंस कर जाता है तो प्रीवियस डे क्लोजिंग से ऊपर निकलने देना मार्केट को, उस सिचुएशन पे आपके लिए रेजिस्टेंस जोन ये बनेगा। इसका ब्रेकआउट मिलता है तो प्रीवियस डे हाई बनेगा, इसका ब्रेकआउट मिलता है तो 19,400 आपके लिए अगला रेजिस्टेंस जोन बनता हुआ दिखाई देगा। दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करके बताना कि आपको एनालिसिस कैसे लग रहा है, आपके लिए कितने हेल्पफुल है। नए हो सब्सक्राइब करना, बेल आइकन प्रेस करना। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.